EPS95 पेंशन भोगियों के लिए गुड न्यूज़, संसद में मिला न्यूनतम पेंशन पर बड़ा तोहफा, देंखें अपडेट। EPS95 पेंशन भोगियों के लिए गुड न्यूज़, संसद में मिला न्यूनतम पेंशन पर बड़ा तोहफा, देंखें अपडेट। देश भर के कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे के पेंशन भोगी के लिए एक बड़ी ही राहत भरी खबर सामने निकाल कर आ रही है। लंबे समय से न्यूनतम पेंशन में वृद्धि की मांग कर रहे पेंशन धारकों को अब सरकार की ओर से सकारात्मक संकेत मिले हैं। EPS95 पेंशन भोगियों के लिए गुड न्यूज़, संसद में मिला न्यूनतम पेंशन पर बड़ा तोहफा, देंखें अपडेट। केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री मनसुख मंडाविया ने पेंशन भोगी के प्रतिनिधियों से मुलाकात कर न्यूनतम पेंशन को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह करने की मांग पर विचार करने का आश्वासन दिया गया है। तो चलिए जानते हैं कि EPS95 पेंशन भोगियों को संसद में न्यूनतम पेंशन पर क्या अपडेट मिला है। आइए जानते हैं विस्तार से। EPS95 pensioners minimum pension fund pension भोगी की मांग और सरकार की प्रतिक्रिया। कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे पेंशन भोगी जो वर्तमान में औसतन केवल एक हजार चार सौ पचास रुपये प्रति माह की पेंशन प्राप्त कर रहे हैं, लंबे समय से न्यूनतम पेंशन को सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग कर रहे हैं। इस मांग को लेकर पेंशन भोगी ने कई विरोध प्रदर्शन किए हैं, जिनमें दिल्ली के जंतर मंतर पर हुआ प्रदर्शन भी शामिल है। सभी पेंशन भोगी का कहना है कि मौजूदा पेंशन राशि उनके दैनिक खर्चों और जीवनयापन के लिए पर्याप्त नहीं है। श्रम मंत्री के साथ हुई बैठक में सभी पेंशन भोगी ने अपनी समस्याओं को विस्तार से रखा है। मंत्री ने आश्वासन दिया कि सरकार उनकी मांगों पर गंभीरता से विचार करेगी और आवश्यक कदम उठाएगी। पेंशन भोगी की प्रमुख मांगों में महंगाई भत्ता और मुफ्त स्वास्थ्य सुविधाओं का भी समावेश है। EmployeesPensionScheme पेंशन भोगी के लिए राहत के संकेत। कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे नेशनल आंदोलन समिति के अध्यक्ष अशोक रावत ने बताया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पेंशन भोगी की समस्याओं को हल करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। रावत ने कहा कि कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों के सांसदों ने भी पेंशन में वृद्धि की मांग का समर्थन किया है और सरकार पर दबाव बनाने का आश्वासन दिया है। पेंशन फंड निकासी लाभ में संशोधन। इसके अलावा सरकार ने कर्मचारी पेंशन योजना में महत्वपूर्ण संशोधन किए हैं।
जिनका उद्देश्य उन कर्मचारियों को भी निकासी लाभ प्रदान करना है जिन्होंने छह महीने से कम अंशदायी सेवा की है। इससे हर साल लगभग सात लाख कर्मचारी लाभान्वित होते हैं। अब सेवा के प्रत्येक महीने के लिए निकासी लाभ की गणना की जाएगी, जिससे कर्मचारियों को अधिक लाभ मिलेगा। कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे पेंशन भोगी के लिए सरकार के इस सकारात्मक रुख से उम्मीद जगी है कि उनकी लंबे समय से चली आ रही मांगें जल्द ही पूरी होंगी। यदि न्यूनतम पेंशन में वृद्धि होती है तो यह लाखों पेंशनधारकों के लिए बड़ी राहत साबित होगी और उनके जीवन स्तर में सुधार लाएगी। सरकार के इस कदम से पेंशन भोगी में नई उम्मीदें जागी हैं और यह देखना बाकी है कि कब और कैसे इन मांगों को पूरा किया जा सकता है। लेकिन फिलहाल सभी पेंशन भोगी को सरकार से इस महत्वपूर्ण मुद्दे पर ठोस कार्रवाई की उम्मीद है। EPS पंचानवे मिनिमम पेंशन हाइक, EPS में अब मिलेगी मिनिमम सात हजार पाँच सौ रुपये पेंशन। देखें अपडेट EPS पंचानवे मिनिमम पेंशन हाइक, कर्मचारी पेंशन योजना एम्प्लॉई PensionScheme के तहत पेंशन भोगियों ने न्यूनतम मासिक पेंशन सात हजार पाँच सौ रुपये समेत अन्य मांगों के समर्थन में विरोध प्रदर्शन करने का फैसला किया था। EPS पंचानवे राष्ट्रीय संघर्ष समिति के अध्यक्ष कमांडर अशोक राउत ने सोमवार को मीडिया से बातचीत में कहा कि लंबे समय से नियमित पेंशन फंड में योगदान देने के बावजूद पेंशन भोगियों को इतनी कम पेंशन मिल रही है कि उनके लिए गुजारा करना भी मुश्किल हो रहा है। उन्होंने कहा कि पिछले आठ सालों से देश भर के EPS पेंशन पेंशन फंड के 78 लाख पेंशन भोगी न्यूनतम पेंशन बढ़ाने की मांग कर रहे हैं, लेकिन सरकार ने अभी तक उनकी मांगों पर सुनवाई नहीं की है। EPS पंचानवे मिनिमम पेंशन हाइक, कर्मचारी पेंशन योजना एम्प्लॉई PensionScheme, राष्ट्रीय आंदोलन समिति एनएसी लंबे समय से पेंशन राशि बढ़ाने की मांग कर रही है। पिछले दिनों संगठन ने इसे लेकर विरोध प्रदर्शन करने की बात भी कही थी। अब पेंशनधारकों के संगठन EPS पंचानवे राष्ट्रीय आंदोलन समिति एनएसी ने कहा कि सरकार ने अधिक पेंशन की मांग पर विचार करने का आश्वासन दिया है। EPS पेंशन पेंशन फंड के करीब 78 लाख पेंशन भोगी न्यूनतम मासिक पेंशन सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग कर रहे हैं। एम्प्लॉई PensionScheme में एक हजार चार सौ पचास रुपये की जगह अधिक पेंशन की मांग। पेंशन भोगियों के संगठन ने एक बयान में कहा कि केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री मनसुख मंडाविया ने उनके प्रतिनिधियों से मुलाकात की।
इस दौरान श्रम मंत्री ने आश्वासन दिया कि सरकार उनकी कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय PensionScheme की मांग को पूरा करने के लिए आवश्यक कदम उठाएगी। यह मुलाकात ईपीएस पंचानवे एनएसी के सदस्यों द्वारा हाल ही में राष्ट्रीय राजधानी में आयोजित विरोध प्रदर्शन के बाद हुई। देश के विभिन्न स्थानों से आए सदस्यों ने यहां सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया और केवल एक हजार चार सौ पचास रुपये की औसत मासिक पेंशन की जगह अधिक पेंशन की मांग की। संगठन ने कहा कि करीब 36 लाख पेंशन भोगियों को हर महीने एक हजार रुपये से भी कम पेंशन मिल रही है। समिति के अध्यक्ष अशोक राउत ने कहा, श्रम मंत्री मनसुख मंडाविया ने हमें आश्वासन दिया है कि सरकार हमारी समस्याओं का समाधान निकालने के लिए गंभीर है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री भी हमारी समस्याओं का समाधान निकालने के लिए प्रतिबद्ध हैं। उन्होंने कहा कि नियमित ईपीएस पेंशन, पेंशन फंड में दीर्घकालिक योगदान करने के बावजूद कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय PensionScheme में पेंशन भोगियों को बहुत कम पेंशन मिलती है। ईपीएस पंचानवे मिनिमम पेंशन हाइक, पेंशन बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग। मौजूदा पेंशन राशि से बुजुर्ग दंपतियों का जीवन यापन मुश्किल हो रहा है। उन्होंने कहा कि EPS pension, pension fund, NAC ने न्यूनतम पेंशन बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह करने की मांग की है, जिसमें महंगाई भत्ता और पेंशन भोगियों के जीवन साथी के लिए मुफ्त स्वास्थ्य सुविधाएं शामिल होनी चाहिए। राउत ने आगे कहा कि कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों के कई सांसदों ने भी संगठन के सदस्यों से मुलाकात की और कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय PensionScheme में पहले से अधिक पेंशन की मांग को पूरा करने में समर्थन का आश्वासन दिया। एम्प्लॉय PensionScheme क्या है? EPF पेंशन, पेंशन फंड के तहत आने वाले कर्मचारियों के मूल वेतन का बारह फीसदी हिस्सा पचानवे प्रोविडेंट फंड यानी एफडी में जाता है, जबकि कंपनी के बारह फीसदी हिस्से में से आठ दशमलव तीन तीन फीसदी हिस्सा कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय PensionScheme में जाता है। इसके अलावा सरकार भी अपनी तरफ से पेंशन फंड में एक दशमलव एक छह फीसदी योगदान देती है।